आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Question is the ratio of the ratio of copper and zinc in alloy A is 3 ratio 7, ठीक है, and the and in alloy B is 4 ratio 7. A and B are taken in the ratio 1 ratio 2. A और B का रेशियो कितना है 1 ratio 2 and mix to form a new alloy. और हमें क्या बनाना है, new alloy. Which part of C is copper, तो कितना पार्ट C का copper है वो हमें बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे alloy A, alloy A, ठीक है, इसका हमें वो दे रखा है रेशियो copper और zinc का, copper और zinc का कितना दे रखा है थ्री रेशियो सेवन, ठीक है। अब हमारे पास है alloy B, ठीक है, इसका रेशियो कितना दे रखा है four ratio five, four ratio five, ठीक है, are taken in the ratio. अब हमने क्या बनाया है alloy थर्ड, हमने बनाया है alloy C, ठीक है, उसमें कितना रेशियो है वन रेशियो तो ए का है, वन रेशियो ए का है और टू रेशियो बी का है, ठीक है। तो इसमें जो सी का alloy बनेगा उसमें कितना रेशियो copper का होगा वो हमें बताना है। यहाँ पे, यहाँ पे इनका टोटल कितना आएगा तीन और सात का दस, ठीक है, और यहाँ पे चार और पाँच का टोटल कितना आएगा नौ। अब इन दोनों का एलसीएम कितना होता है नब्बे, तो यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे नौ से और यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे दस से, ठीक है। अब क्या करेंगे, अब इसको पूरे को मल्टीप्लाई कर देंगे, तीन मल्टीप्लाई नौ तो कितना होगा नौ तिया सत्ताईस रेशियो सात नाम तिरसठ, ठीक है। और इसमें कितना होगा बीस से मल्टीप्लाई करेंगे चार को तो कितना होगा अस्सी, और बीस मल्टीप्लाई पाँच दैट इज सौ, ठीक है। ये क्या होगा alloy C में आ गया copper और zinc कितना होगा, ये आ गया हमारे पास टोटल alloy C का, ठीक है, अस्सी और सत्ताईस कितने हो गए एक सौ सात और एक सौ तिरसठ हो गया हमारा zinc, ठीक है। अब हमें बताना है इसमें copper कितना होगा, copper कितना होगा हमारे पास, what part of C is copper. तो यहाँ पे जो alloy C है, alloy C that is equal to copper ratio zinc that is equal to कितना दिया हुआ हमें एक सौ सात रेशियो एक सौ तिरसठ, और टोटल कितना है हमारे पास, टोटल कितना होगा copper प्लस zinc एक सौ सात प्लस एक सौ तिरसठ दैट इज कितना होगा सत्तर, दो सौ सत्तर, यानी कि copper का कितना पार्ट है, copper का कितना पार्ट है एक सौ सात पार्ट है, कितने में से है दो सौ सत्तर में से, ठीक है। तो ये हमारा हो जाएगा आंसर। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।